दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं आज के इस एक और नए और ज़बरदस्त एपिसोड में। और आज का ये एपिसोड होने जा रहा है JKSSB female supervisor के State Marriage Assistance Schemes के MCQs जो है वो हम कवर करने जा रहे हैं। सो, आज हम जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने इससे पहले हमने क्लासेस की, तो अब हम जो है वो आज की इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं आज के MCQs। तो उससे पहले मैं आपको एक बार सिलेबस की तरफ ले चलता हूं। जरा एक बार आप सिलेबस देखिए, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सिलेबस है। और सिलेबस में आपको बता दूं कि यहाँ पे हमने adoption, foster care, medical health care, institutional care और उसके अलावा दोस्तों ये सारे टॉपिक्स पे हमने ऑलरेडी जो है वो क्लासेस कर लिए हैं, ठीक है। वो आप देख सकते हैं, आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। इन पे भी जो है वो हमने ऑलरेडी MCQs डाल दिए हैं। तो आज सुबह हमने ये State Marriage Assistance Scheme का थ्योरी क्लासेस की थी, अब हम आज की इस वीडियो में जो है वो इसके MCQs करने जा रहे हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और इसके साथ में मेरे दोस्तों आप जितना ज्यादा हो सकता है उतना ज्यादा हमें सपोर्ट दिखाएं, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सो, uh, सबसे पहला क्वेश्चन है, what is the main objective of Jammu and Kashmir State Marriage Assistance Scheme? मुझे आप बताइए कि भाई जो जम्मू एंड कश्मीर का जो स्टेट मैरिज है असिस्टेंस स्कीम है, इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है बताइए। To promote child marriage, to provide financial support to the marriages in uh, marriage in economically disadvantaged families, to discourage marriages in the union territory, to support marriages only for families with higher income. भाई पहला ऑप्शन ये तो एलिमिनेट कर दिया हमने, ये भी गया, चाइल्ड मैरिज ये भी गया, और इसका आंसर हो जाएगा ये, ठीक है। State Marriage Assistance Scheme का मकसद ही यही है कि भाई जो गरीब लड़कियां हैं, जो गरीब बच्चियां हैं, उनकी जो है वो शादी कराई जाए, उनको जो है वो असिस्टेंस दिया जाए, पैसा दिया जाए, ताकि वो अपनी शादी जो है वो कराएं, उनकी शादी आराम से उनके माँ बाप जो है वो कर पाए। Next question is, when was the Jammu and Kashmir State Marriage Assistance Scheme launched? बताइए भाई, पहला तो भाई ये ऑप्शन तो भाई पहले नहीं होगा, बताइए इन तीन में से कौन सा ऑप्शन हो सकता है? बारह बारह दो दिसंबर 2015 में था, या फिर फर्स्ट ऑफ जनवरी 2022, या फिर पंद्रह आठ दो हजार अठारह। तो फिफ्टीन एट टू थाउजेंड एटीन, इनमें से कौन सा ऑप्शन इसका आंसर होगा? तो इसका आंसर आप अगर आपने थ्योरी पढ़ी होगी तो आपको याद होगा टू दिसंबर 2015 जो है वो इसका आंसर है। 2015 में इस स्कीम को लॉन्च किया गया था जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने, ठीक है। Uh, उसके बाद which department implements Jammu and Kashmir state marriage assistance scheme. तो भाई कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट है जो इसको इंप्लीमेंट करता है? Department of education, department of health, department of social welfare या फिर डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर। तो भाई कौन सा डिपार्टमेंट? भाई एग्रीकल्चर तो किसी भी हालत में नहीं होगा, एजुकेशन भी नहीं है, हेल्थ भी नहीं है, तो इसका मतलब कौन सा है? डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर, ठीक है। तो डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर जो इसको इंप्लीमेंट करता है। Next, what what is the financial assistance provided under this scheme for a girl child? तो भाई बताओ फाइनेंशियल असिस्टेंस क्या प्रोवाइड किया जाता है बच्ची को इस स्कीम के अंदर? दस हजार है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, फिफ्टी है या फिर सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, याद रखिएगा। और ये जो पचहत्तर हजार का सेवेंटी फाइव थाउजेंड का जो असिस्टेंस है ये किसके लिए है? कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। इससे पहले मैंने आपको लाडली बेटी स्कीम के बारे में पढ़ाया भी और उसके बारे में मैंने एमसीक्यूएस भी कराए हैं, वो आप खुद मुझे आंसर करोगे ये किसके लिए है, ठीक है। और उसके बाद in which mode financial assistance transport to the beneficiaries. तो भाई कैसे, कैश के जरिए से, चेक के जरिए से, डीबीटी के जरिए से या फिर डिमांड ड्राफ्ट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए से हो जाएगा। मतलब उस बच्ची का जो है वो अकाउंट नंबर पे डायरेक्टली जो है वो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के थ्रू डाल दिया जाता है। Next question, who is eligible for the financial assistance for the marriage under the Jammu and Kashmir State Marriage Assistance Scheme? कौन कौन है भाई? बॉयज एज 18 और above, girls age 16 और above, families with higher income, girls age 18 और from AAY PHP ration. तो भाई इसका आंसर क्या होगा? भाई बॉयज तो कहीं किसी भी हालत में नहीं होगा, गर्ल्स 16 साल की तो भाई वो तो चाइल्ड मैरिज में हो जाएगा, तो वो बैन है, ठीक है, चाइल्ड मैरिज अलाउड नहीं है तो वो भी नहीं हो जाएगा। उसके बाद फैमिली विद हायर इनकम ये भी नहीं होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ये वाला। तो इसका आंसर क्या हुआ? एक तो बच्ची भाई अगर ए ए वाई अंत्योदय अन्ना योजना पी एच एच अगर वो राशन कार्ड उसके राशन कार्ड है उसका, ठीक है, उस कैटेगरी की है तो उसको, और उसकी एज जो है वो 18 साल हो चुकी है तो वो इसके लिए एलिजिबल है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, उसके बाद priority house hold ration card, ठीक है। Now what is the minimum qualification required for the girl to avail beneficiary from 2020 to 2024? तो भाई 2000 मैंने आपको थ्री में क्या पढ़ाया था कि भाई बताओ क्या टेंथ पास होना चाहिए, ट्वेल्थ, एट्थ पास या फिर नो क्वालिफिकेशन। तो मैंने आपको बताया था साल 2022 से लेकर 2024 के बीच में जो आपका क्वालिफिकेशन होगी वो क्या होगी, वो एट्थ पास होगी, सॉरी यहाँ पे नो क्वालिफिकेशन होगी, ठीक है, नो क्वालिफिकेशन। लेकिन 2025 के बाद जो है वो आपकी एट्थ पास मैंडेटरी हो जाएगी। मतलब बच्ची जब तक ना एट्थ पास होगी और 18 साल की होगी और ए ए वाई जो है वो जब तक ना होगा वो उसके लिए एलिजिबल नहीं होगी। ये तीन चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Next, sorry, from when is the passing class eighth mandatory availing for the financial. अच्छा ये मैंने अभी आपको बताया, बताओ चलो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2025। तो फर्स्ट अप्रैल 2025 के ऑनवर्ड्स जो बच्ची है वो एट्थ पास मैंडेटरी, उसके लिए एट्थ पास मैंडेटरी हो जाएगा उसके लिए ये स्कीम का लाभ उठाने के लिए। Where can eligible beneficiaries apply for Jammu and Kashmir State Marriage Assistance Scheme? तो कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ऑफलाइन कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर पे, या फिर ऑनलाइन जगुसम पोर्टल, या फिर वाया पोस्टल मेल, या फिर थ्रू डेजिग्नेटेड हेल्पलाइन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, इसका आंसर हो, ये भी इसका आंसर नहीं है, ये भी इसका आंसर नहीं है, और ये भी इसके इसका आंसर हो जाएगा online portal application on Jagusam Jansugam Jansugam portal, इसके जरिए से जो है वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकती है बच्ची। Next question, who verify the details of the beneficiary regarding her marital status and age of the application form form अच्छा, डीसी करता है, डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर करता है, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर, या फिर local panchayat head. Local panchayat head भी नहीं है, ये भी नहीं है। डीसी तो भाई फाइनल पे आता है, तो उसके बाद उससे पहले जो है वो कौन करता है, district social welfare officer, DSW जो है वो DSWO district social welfare officer जो है वो इसको मॉडिफाई करता है, मतलब वेरीफाई करता है। Who sanctions the financial assistance in the favor of beneficiary after determining the eligibility? तो भाई कौन बच्ची के फेवर में जो है वो पचास हजार का अमाउंट देता है वेरीफाई होने के बाद? तो इसका आंसर जो है वो प्राइम मिनिस्टर भी नहीं है, डिप्टी कमिश्नर, हाँ डिप्टी कमिश्नर है इसका आंसर। इसका आंसर क्या हो जाएगा, डीसी हो जाएगा। सीएम इसका आंसर नहीं है, डीएसडब्ल्यू नहीं है, तो डीसी इसका आंसर है। Next question, what is the role of deputy commissioner in the scheme? Verify, verify का है, ट्रांसफर का है, सैंक्शन का है, या फिर रिकमेंड। तो वो क्या करता है, वो सैंक्शन कर देता है, ठीक है, वो बच्ची को जो है वो सैंक्शन कर देता है यहाँ पे।
ठीक है, वो सैंक्शन कर देता है। और district social welfare officer DSW जो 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 है वो क्या करता है, वेरीफाई करता है, V E R I F I, ठीक है, सॉरी यहाँ पे गलती हो गई। चलिए next, which ration card holder are eligible to apply for financial assistance under the scheme? तो भाई कौन से ऐसे राशन कार्ड होल्डर्स हैं, क्या वो बीपीएल वाले हैं, AAY PHP ration card holder हैं, या फिर एपीएल वाले हैं, या फिर कोई भी नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा Antyodaya Anna Yojana and PHP priority household. Next, when should girls eligible, when should eligible girls apply for the assistance of the marriage assistance scheme? तो at least one और one year before the date of marriage, at least six month before the date of marriage, at least one month before the date, तो by on the day of marriage. तो कब बच्ची को इसके लिए अप्लाई करना चाहिए, तो एटलीस्ट कब, याद रखिएगा, एटलीस्ट वन मंथ बिफोर, बच्ची की शादी को जब एक महीना बचा होगा तो उसके लिए जो है वो अप्लाई करना है। What documents are needed at the time of applying for the financial assistance under the marriage for marriage under the scheme? तो क्या डॉक्यूमेंट जो है वो रिक्वायर्ड होते हैं applying for financial assistance? Voter ID, bank statement, passport, date of birth certificate, AAY और पीएचपी क्या रिक्वायर्ड होती है, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड या फिर नन ऑफ the above. ये जो है वो गलत है, इसका आंसर वोटर ये भी नहीं है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। Next, what is the minimum class required for, तो भाई ये तो ऑलरेडी ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो मिनिमम क्लास जो है वो एट्थ पास हो जाएगी 2025 के बाद, ठीक है, कम से कम आठवीं पास जो है वो बच्ची होनी चाहिए फर्स्ट ऑफ अप्रैल के बाद, ठीक है। तो ये था हमारा आज का ये लेसन सेशन, हमारा आपको पसंद कर आया होगा मेरे दोस्तों, मैं उम्मीद करूंगा। तो आगे हम इसी तरह से जो है वो आपके लेसन्स जो है वो क्लासेस जो है वो कंटिन्यू करेंगे, लेकिन अभी के लिए और आज के लिए फिलहाल इतना ही है। मुझे दीजिए इजाज़त। ये वीडियो आपको मेरे टेलीग्राम, ये पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम Exam Counsellor पे मिल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।